है दोस्तों आज बात करते हैं आये यस्टी की इंडिन इस्टिट्यूट ओब स्पेस साइंस और इसेट जिनके जैए डूंस में कम इसको रहां जी अच्छा ब्रॉंच एरोस्पेस चांद आस्मान इस्रो इलोन मस्क नासा की याद आती है जिनको सुनके आवेसे तो आज हमार जानने वाले कब तक एडिशन कंप्लीट हो जाएगा क्लासेज कब तक लगेगी वैसे काफिशा रेपैरेंट्स के सवाल रहते हैं यह एरोस्पेस ब्रांच कैसा है कई यह सा तो नहीं हो सभी को चांद पर बेज़ देंगे एरोस्पेस ही सुरों बोंडिंग क्या सारा सिस् आज रेंग के दिसकस करेंगे तुम्हारे कितना रेंग होना चीए तुम वेटिंग कर लपड़ाई चोड़ो कि इतने रेंग तर हो जाएगा पहले बात करेंगे जनरल वाले बच्चों के लिए आगे अगर आपकी जनरल के टेगरी है हंची जनरल के इंदर एरोस्पेस की करते हैं जी जंर्रल में आपकी गर 1000 हैं जी एक हजार आपकी गर आरी है जनरल के टेगरी के अंदर आई यह की रेंग ढेन आपको एरोस्पेस मिलें पूरे पूरे चांसज है हाँ इसके बाद अगर आपके इडोलोस में 200 और फूर रहें की ह। सिस्ट सिकें अंदर ही ओल्मुस्ट्स दोस्तों की आसपास आपके आपको पूरे पूरे जान até तरह और कि इंगररिए पयूयरिंग इसके बात बात इसमें कितना कटोप रहेगा वहां जी अब यूनिक्स की भी बात कर लेते हैं अब कोई बात नहीं आप जन्रल के टेगरी से हो आप जन्रल से हो 1100 रहेंगे ऑसके डीडी आप कोई बात नहीं दोसों एक सोनभल से लेकर 200 के आसपास हैं यह मिलने के पूरे पूरे चांस ए विसे एरोस्पेस में बच्चे काफी जदा इंच्रस्टेड और क्यों इसका बधा रिजिन आए एविएशिन इंडस्ट्री में काफी जड़ा बढ़ती जा रही है तीन अजार फ्लाइट्स प्लाइब करती है ड्रोन टेक्नोलोजी बढ़ने वाली है आजकल तो हमारे बेंगलोर के अंदर उड़ने वाली कारिया सुखिए वहां जी फ्लाइब टैक्सी आपने देखियोंग हैं ड्रोन टक्सी पैसे ड्रोन नोर्मल होगा उसके लिए अलगी लग रूल बनाए जाएंगे एरोस्पेस नाउ इस डविए ग्रोइंग फिल्ड इन दो वर्ड आपनों के बहुत सारे सवाल होते हैं यह एरोस्पेस के लिए आई एस्ट में नहीं हो रहा और कौन-कौन से चांट, आस्मान, मून, इलोनमर्स, नासा, इस्ट्रोव में जाना मेरे को हैं चांट, बना हैं और को मिसाइल इंजिनेरिंग करनी हैं मिसाइल बनाना है मिसाइल हें बनाना हैं अंची ये एरो नोटिकाइर एरो स्पेस इंगिनियर एरो प्लेयन को ठीक कौन करता है हां एरोपलेन बनते थी करने वालों में डिन के अंदर लेकिद एक हजार kard chacun कम घड़ गाड़े कम बननाने वाले कम यह तो कहीं घड़yson को ठीक करने वाले बन जाएंजाय में अच्छा इसके लिए कौन सा कोर्स होता है यह कौन से कोलेज होते हैं इसके लिए कौन सा कोर्स करना पड़ेगा दोन्ट वरी वैसे तो हम आउट विकम एविएशन इंजिनियर दुनिया का सबसे अफोडेबल काउंसलिंग प्रोग्राम हम आधरन कर रहे हैं आप लोग जरू इंजिनियर बना दे अच्छा प्लेस्मेंट हो और इंडी एच्छा हो इन्नोवेशन हो टेकनलोजी हो लेव हो हाँ मजा आजा एकदम आप तो उसके लिए आप मारा बोर्ड लाइन नंबर दिया है यह पिर हमारा एक कोर्स चलता है कोले जानका डोट कोम पे आप उसमें ज इस टी आइसेर आए इसकी बहुत जड़ा लाकों में पीस है बेंक बहुत ज़्यदा लुटता है हमको जी कौन सी स्कीम है कौन सा लोन स्कीम है कब जमा करना पड़ेगा इमारे लिए सबसे बेस्ट स्कीम कौन सा है जो कि आपको गाइड करते हैं आप बोर्ड लाइन नमर इसके बारे में तोड़ा डिसकर्स कर लेते हैं अब स्टी के अंदर आपके गर पचास रेंग है तो भी हो जाएगा एक हमारा और इंजिनेरिंग बच्ट के अपिया डिवल दिग्री हां जी तू बेचलर भी कर ले साथ मांस्टर भी कर ले हां तो इसके लिए कितना रेंग चाहिए और बात करते हैं जंटरल वाले बच्चों की हां आपके गर चौदा सो क्या स्पासरिंग का रही है हां जी अब दस पीस उपर निच्चे भी हो जाती है कोई बात नहीं तुमको मिल जाएगा और उसके बाद में एड़ुस के टिग्री आपका हां जी आप एड़ु तो एकोनमी विकर सेक्षन से आते हो आप कोई बात नहीं तुमका भी 200 के आस पास मिल जाएगा अच्छा ओभी सी है तुम्हारा है ओभी से के टेगरी सी हो तुमकि 500 तक तरको भी मिल जाएगा ओबी सी के टेगरी विसे ओलमोस सभी के अंदर 400 400 500 तक जा रहा है तीनों के अ फैस जेंडरल में 1000 पर मिल रहा था आवियो निक्स में 1100 तक पोच गया डूवल डिगरी में 14000 तक पोच गया है तक मिल रहा है और स्ट वाले 30 तक पोच गया अच्छा आपके भी बहुत सारे सवाल हों कि बिया मैं एरो स्पैस इंजिनेरिंग करना है अच्छा पोलेज इस दो नासा बड़ी बड़ी कंपनी जोने का अच्छा मोका मिले हैं तो आप हमारे नमबर पर पर कोल कर सकते हो इसके लिए कोई चार्ज़ नहीं है पूरा एक्यूरेट अच्छे को जो में पूरी आपको गाइड के जाता है अब यह बैसिकली होता क्या है पड़ाय क्या जा सारा चीन है कौन सा स्टेट बेस्ट है वेसे तो साउथ के रिया में बहुत एरोस्पेस के कोलेज है तमी लाडू अंधर परदेश अब उधर तेल लेंगा ना उधर बहुत सारे कोलेज है एक मदरास इंस्ट्ट्यूट ओप टेखनोलोजी बहुत अच्छा कोलेज है वेसे तो इस पे कोल कर सकते हो हाहा